क्या है इसका वैग्यानिक नाम? क्यूं होता है यह सफेद? घर पे इसका आना शुब होता है या शुब? समाज में यह किस वर्ग का होता है प्रतीक? क्यूं बैठता है यह वहन्स पर? इसके अलावा और भी सवालों के जवाब मिलेंगे इस वीडियो में. तो दोस्तों स्वा इस पक्षी की पूरी दुनिया में लगभग चौसट से भी ज़्यादा प्रजातियां पाए जाती हैं. ये सारी की सारी प्रजातियां रंग और आकार में भिन होती है. जबकि अगर भारत की बात करें तो भारत में लगभग 21 प्रकार के बगुले पाए जाते हैं. जिसमें उसत उम्र 15 से 20 साल की होती है. समाज में बगुले को धोंगी और पाखंडी वर्क का प्रतीक माना गया है. जैसे वह कोई बहुत सीधा साधा प्रानी हो. लेकिन असल में वह ऐसा होता नहीं है. जैसा की देखने में नजर आता है. ये बहुत ही चालाग पक्षी होता है. ये एकदम बड़ी चालाकी से मचली पर जपट पड़ता है. और मचली को अपनी चोंच में दबाकर निगल लेता है. बाद में वो फिर धोंगी और भोला भाला बनकर खड़ा हो जाता है. तो दोस्तों, इसलिए समाज में बगुले को धोंगी और पाखंडी वर्क का प्रतीक म होता है. तो दोस्तों, इस सवाल का जवाब यह है कि जिस तरह तो ताहरा होता है, कौवाकाला होता है और गौरा यह भूरी होती है. ठीक उसी प्रकार बगुला सफेध होता है. क्योंकि प्रकृती नहीं उन्हें ऐसा बनाया है. बगुला का निवास थान तालाबों के पानी वाले इलाकों में ज्यादातर रहते हैं. यह जुंड में रहना पसंद करते हैं. इन पक्षियों का घोसला पेड़ों की पत्तियों और टहनियों से बना होता है. बगुला अपना घोसला व्रिक्षों या उची चटानों पर बनाते हैं. जिस से कि कोई शिकारी उनका शिकार न कर सके. बगुले का भोजन क्या है? दोस्तों वैसे तो बगुला का प्रिय भोजन मचली है. लेकिन इसके अलावा मेधक और कीटों को भी खाता है. बगुले की एक विशेशता ये है कि ये बहुत ही फूर्तीले धन से शिकार करता है. दोस्तों कभी-कभी आपने बगुले को भेंस पर बैठे हुए देखा होगा. क्यों बैठता है ये भेंस पर? वह इसलिए. क्योंकि ये भेंस के शरीर पर मौजूद जोए किलनी आदी को खाता है. अब बात आती है कि घर में बगुले का आना शुब होता है या अशुब. तो इस संबंध में ये धारन मानी जाती है कि ये जिस भी घर के पास या किसी व्रिक्ष पर रहते हैं वहाँ शांती रहती है और किसी भी प्रकार का अशुब नहीं होता है. तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये जानकारी? कमेंट करके हमें जरूर बताएं. Have a nice day, take care.